हमारी थ्योरी की बात है सर, उतना ही इंपॉर्टेंट तो न्यूमेरिकल भी है ना। या तो आप थ्योरी करके पास हो जाओगे या तो सिर्फ न्यूमेरिकल करके पास हो जाओगे। पता है आपको, सिर्फ थ्योरी करोगे तो भी पास हो जाओगे, सिर्फ न्यूमेरिकल करोगे तो भी पास हो जाओगे। यस, सही सुना आपने। तो भैया ये तो मैंने थ्योरी के क्वेश्चन बता दिए, अब मैं आपके लिए न्यूमेरिकल भी लेके आने वाला हूँ चैप्टर वाइज, एकदम इजी इजी, खाली उतने न्यूमेरिकल कर लेना, पक्का आपको सत्तर में से पचास लाने से कोई नहीं रोक सकता। पचास प्लस आराम से लेके आ जाओगे। ये इंपॉर्टेंट थ्योरेटिकल और डेरिवेशन बता दिए मैंने। अब न्यूमेरिकल की बारी, वो मैं संभाल लूंगा, मेरे ऊपर छोड़ दो। खाली आप ट्रस्ट दिखाओ, खाली आप वीडियो को देखो, कमेंट करो प्यारे प्यारे, हाँ सर नेक्स्ट वीडियो फटाफट लाओ। Hello everyone, welcome back to our channel Gyanlab once again. तो जैसे कि आप लोगों की डिमांड थी कि सर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दीजिए PHYSICS के लिए, मैम ने अपना बायोलॉजी का दे दिया है, अभी सर आपकी बारी है, फटाफट PHYSICS का दे दीजिए। तो आज हम इस वीडियो में देखने वाले चैप्टर नंबर वन से लेके चैप्टर नंबर सिक्सटीन तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अभी ध्यान से सुन लो, एक बात डिस्क्लेमर दे दूं मैं कि भैया ये क्वेश्चन करके आप टॉप तो नहीं कर पाओगे भैया, लेकिन ये क्वेश्चन करके आप पास जरूर हो जाओगे, इसकी गारंटी मैं ले सकता हूँ, ठीक है। अगर वो भी आप लोग ने स्मार्टली पढ़ाई किया तो आप अच्छे मार्क्स भी लेके आ सकते हो। तो ये वीडियो ये वीडियो टॉपर्स के लिए तो नहीं है, वीडियो क्या होता है वीडियो, ठीक है। तो ये वीडियो टॉपर्स के लिए तो बिल्कुल नहीं है। जो भैया अभी स्टार्ट करने वाले पढ़ने के लिए, उनके लिए जो प्रीलिम्स में अच्छा मार्क्स लाना चाहते हैं और जो बोर्ड्स में अच्छा मार्क्स लाने, मतलब एवरेज मार्क्स लाने के लिए जिनको कोशिश कर रहे हैं जो लोग, उनके लिए ये वीडियो है, ठीक है। तो I hope so आपको ये समझ में आ गया होगा कि किसको ये वीडियो देखनी है और किसको ये वीडियो नहीं देखनी है। तो फटाफट हम लोग स्टार्ट करते हैं कि कैसे कैसे और कौन कौन से टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमारे बोर्ड एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला चैप्टर आपका ये रहा। पहला चैप्टर का नाम क्या है सर? Rotational dynamics. वेटेज कितना है सर? सात मार्क्स का वेटेज है। तो तुम लोग पूछते हो ना सर इंपॉर्टेंट चैप्टर्स बता दो सर, कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कर ले। तो भैया सुन लो ध्यान से, इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन कौन से करने हैं। पहले चार चैप्टर इंपॉर्टेंट है, rotational dynamics, mechanical property, KTG and thermo. Thermo तो आप PHYSICS का करो, केमिस्ट्री का करो, दोनों एक हो जाएंगे आपके, मतलब एक चैप्टर दो काम हो जाएगा आपका। फिर उसके बाद में आप लोग करना ऑसिलेशन और सुपरपोजिशन। सर आपने तो सब बता दिया, सुन लो भाई ये छह चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मान लो ऑसिलेशन सुपरपोजिशन नहीं कर पा रहे हो, छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहले चार chapter are the highest weightage chapters. ये चार चैप्टर आपको करना ही है। सब चैप्टर सात मार्क्स के है, तो सेवन फोर जा टेबल तुमको आता है, तो सोच लो इतना ज्यादा मार्क्स मिलेगा। और ये चार हो गए। फिर पार्ट टू पे आ जाओ। पार्ट टू में एक चैप्टर आपको करना है करंट इलेक्ट्रिसिटी। क्या करना है sir? Current electricity, chapter number nine. Sir chapter number nine, इसमें खाली पांच टॉपिक है, पांच टॉपिक, इतना इजी चैप्टर है, हाई वेटेज है, चार से पांच मार्क्स आपको आराम से मिल जाएगा। फिर कर लेना chapter E M I, chapter number thirteen है ना, चैप्टर नंबर थर्टीन है, ये कर लेना, बड़ा ही प्यार से आपका हो जाएगा। और लास्ट चैप्टर कर लेना chapter number sixteen, semiconductor, इजीली आप लोग इसमें मार्क्स स्कोर कर सकते हो। तो ये छह चैप्टर है, कुछ नहीं से छह चैप्टर अच्छे से कर लो अभी के लिए। प्रीलिम्स में छह चैप्टर अच्छे से कर लोगे, फिर जैसे बोर्ड्स आएगा तो उसमें अपन चार पांच चैप्टर और कर लेंगे, तो ऐसे अपना बोर्ड्स की पढ़ाई भी हो जाएगी। तो ठीक है, तो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी बता दिया, और अगर हिम्मत बची तो और बाकी के चैप्टर्स भी आप कर सकते हो, कोई मना ही नहीं है इसमें, ठीक है। तभी देखो तो क्वेश्चन कौन कौन से है सर, फटाफट दिखा दो क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है statement and prove perpendicular axis theorem, same statement prove parallel axis theorem. Obtain the expression for kinetic energy of rotating body. आपकी एक बॉडी है जो रोटेट कर रही है, जिसमें बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं, घूम रहे हैं, एक एक पार्टिकल्स आप लोग अज्यूम कर लेते हो, ठीक है, सबका मास वन ले लेते हो, वेलोसिटी ले लेते हो। तो काइनेटिक एनर्जी जो नॉर्मली हमारा फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर, इसको आप लोग रोटेशनल में कन्वर्ट करना है। किसमें करना है? रोटेशनल में। तो काइनेटिक एनर्जी इन रोटेशनल क्या आ जाता है? हाफ एम की जगह पे आ जाता है आई, वी की जगह पे आ जाता है ओमेगा स्क्वायर। हो गया डेरिवेशन, ठीक है। अभी आप लोग यहाँ पर चार पांच स्टेप बीच में डाल दोगे, फॉर्मूला यहाँ से आपको ये कन्वर्ट करना है, बात खत्म। तो ये आप लोग देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन कौन से सर, ध्यान से देखो। फिर बाद में आ गया आपका expression for torque acting on rotating body. Sir इसका फॉर्मूला कैसे था भैया? फोर्स का फॉर्मूला क्या है? F is equals to M A. तो एफ की जगह पे हम लोग लिखेंगे टॉर्क, एम की जगह पे भी मैंने क्या बताया था? आई, ए की जगह पे आ जाएगा अल्फा, एक्सेलरेशन आ जाएगा रोटेशनल वाला, एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है। तो ये आपका डेरिवेशन है, ठीक है। यहाँ से यहाँ आपको कन्वर्ट करना है, बहुत ही ईजी डेरिवेशन है, आप लोग प्यार से कर सकते हो। फिर आ गया आपका बैंकिंग रोड। बैंक रोड के लिए minimum, maximum speed, optimum speed आपको निकालना है। मतलब एक गाड़ी है जो चल रही है, बैंक मतलब क्या, हम लोगों ने रोड को थोड़ा सा उठा दिया है, जब रोड को थोड़ा सा उठा दोगे तो भैया इसके ऊपर कुछ फोर्सेस लगेगी, मिनिमम कितनी स्पीड होनी चाहिए, मैक्सिमम कितनी होनी चाहिए और ऑप्टिमम स्पीड कितनी होनी चाहिए कि हमारी गाड़ी नीचे ना आए, हमारी गाड़ी बाहर ना निकल जाए, ठीक है। तो ये इसका डेरिवेशन भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे obtain the expression for conical pendulum, conical pendulum, ठीक है। तो कॉनिकल पेंडुलम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कर लेना, इसका टाइम पीरियड निकालना है, बहुत ही इजीली आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हो, कर लो भैया, क्योंकि कॉनिकल पेंडुलम और सिंगल पेंडुलम के बीच में डिफरेंस बिटवीन आ सकता है। क्या बोला मैंने? कॉनिकल पेंडुलम और सिंपल पेंडुलम के बीच में डिफरेंस बिटवीन आ सकता है। फिर एक और distinguish between centripetal force and centrifugal force. Centripetal force क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है, प्यार से आप लोग डाइजेस्ट से पढ़ लेना, आपको इसका आंसर भी मिल जाएगा। तो ये हो गया आपका चैप्टर नंबर वन। आते हैं अभी चैप्टर नंबर टू में। सर इतने ही चैप्टर, इतने ही क्वेश्चन थे चैप्टर नंबर वन में? यस, इतने ही चैप्टर्स थे, ठीक है। आगे चले, बहुत बढ़िया, चलो आगे चलते हैं। आगे चलते हैं, हमारे पास चैप्टर कौन सा है sir? Mechanical properties of fluid. क्या sir? Mechanical properties of fluid, chapter number two, important, I M P.
यस सर, चलो तो पहला क्वेश्चन कौन सा है सर? सबसे पहली बात आपको सरफेस टेंशन बताना है। कभी कभी पूछ लेते हैं डिफाइन सरफेस टेंशन और उसका डायमेंशन बता दो, यूनिट बता दो, फॉर्मूला बता दो। कभी कभी पूछ लेते हैं कि सरफेस टेंशन को डिफाइन करने के लिए उसकी थोड़ा सा हम लोग ने मॉलिक्यूलर थ्योरी पढ़ी थी। फॉर एग्जांपल एक बीकर है, इसके अंदर हम लोग ने बहुत सारे मॉलिक्यूल्स ले लिए, मॉलिक्यूल ए पूरा अंदर है, मॉलिक्यूल बी थोड़ा सा अंदर है, थोड़ा सा बाहर है, मॉलिक्यूल बी आधा अंदर है आधा बाहर है। ये वाली कहानी याद आ रही है? तो यही आपको आपको बतानी पड़ती है, एक्सप्लेन करनी पड़ती है। फिर बाद में sir derive the expression relation between surface tension and surface energy. इसके ऊपर तो बहुत सारे क्वेश्चन भी है, न्यूमेरिकल बेस्ड आते हैं फॉर्मूला, न्यूमेरिकल आते हैं इसके ऊपर। एक छोटा सा फॉर्मूला है उसके ऊपर आपको न्यूमेरिकल भी पूछते हैं। तो ये रिलेशन बहुत ईजी है, डेरिवेशन बहुत ईजी है, तो आप लोग कर सकते हो। फिर बाद में sir explain why meniscus of liquid is in contact with the solids are convex, और सेम क्वेश्चन आएगा कॉन्केव के लिए भी। क्या आएगा सर? कॉन्केव के लिए भी। यहाँ पर देखो, फिर आगे आपका ये क्वेश्चन आपको करना ही करना है, स्टार मार्क डाल लो। ये आएगा obtain the expression for excess pressure inside a bubble drop. इसी का नाम चेंज करके आप लोग पूछ लेंगे Laplace law of spherical membrane. क्या पूछ लेंगे? Laplace law of spherical membrane. नाम ध्यान से सुनना, ध्यान से करना। उसके बाद में टर्मिनल वेलोसिटी का डेरिवेशन बताओ कि एक अपने विस्कस मीडियम में एक ड्रॉप नीचे गिर रहा है तो इसके टर्मिनल वेलोसिटी क्या होगी। बहुत ही इजी प्यारा फॉर्मूला है, आप लोग आराम से कर सकते हो। Obtain the expression for liquid rise और fall in a capillary tube. मतलब देखो ना, अपने आप एक कैपिलरी ट्यूब लिया, बहुत पतला सा कैपिलरी ट्यूब होता है, उसको हम लोग ने किसी भी लिक्विड में डाला तो वो ऊपर भी जाता है कभी कभी और नीचे भी जाता है, ठीक है। ऊपर कब जाता है नीचे कब जाता है वो अपन डेरिवेशन में तुम लोग पढ़ ही लोगे, ठीक है। लेकिन दोनों के लिए दो टाइप के फॉर्मूलाज है, ठीक है, मतलब दो मेथड है, एक प्रेशर मेथड है और एक फोर्सेस वाला मेथड है। तो दोनों से फॉर्मूला सेम आता है, आपको हाइट निकालनी है कि कितना ऊपर जाएगा कितना नीचे जाएगा, ठीक है। तो फॉर्मूला छोटा सा है, तीन चार स्टेप में आपका डेरिवेशन हो जाता है, बहुत ही प्यारा है, बहुत ही ईजी है, तो आपको ये करना ही है, ठीक है। और एक और क्वेश्चन, कुछ है क्या क्वेश्चन नहीं बचा, तो अभी एक और क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान से सुन लेना। इसमें एक और क्वेश्चन इसमें ये कर लो, explain capillary action, explain capillary action, please बच्चों ये क्वेश्चन भी कर लेना, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, आपको पूछा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आ गया भैया KTGN radiation, I M P important, very very important, बहुत इजी है। स्टेट्स विंस डिस्प्लेसमेंट लॉ, बहुत ही प्यारा सा छोटा सा है। <coughs> इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, formula based numericals. Second Stefan's law numerical आता है। एक्सप्लेन ब्लैक बॉडी स्पेक्ट्रम, आपको डायग्राम एक्सप्लेन करने बोलते हैं। फिर बाद में ये एक्सप्रेशन आरएमएस स्पीड, ये फॉर्मूला पढ़ के ही जाना आप लोग कि V R M S is equals to under root three R T upon M naught. ये फॉर्मूला आपको कैसे आता है डिराइव करना आना चाहिए, बहुत ही ईजी और बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। क्लियर है?
आगे explain black body radiation, black body Faraday black body. अब इसमें ना पिछले साल क्या पूछा था मालूम है? ड्रॉ फेरिस ब्लैक बॉडी। क्या पूछा था? Draw Faraday black body. अरे भैया कभी आपको ड्रॉ पूछ लेंगे, कभी उस ड्रॉ को एक्सप्लेन करने पूछ लेंगे, तो भैया हम एक्सप्लेन पढ़ लेंगे ना, खाली थियरी है, एक डायग्राम है, गोलू सा होता है, डबल वॉल्ड होती है, यहाँ पे बीच में से एक छोटा सा होल होता है, ठीक है, ऐसा मैं बना देता हूँ अच्छे से ध्यान से। यहाँ पर ऐसा डबल वॉल्ड होती है, यहाँ पर एक कॉनिकल शेप लगा होता है, इसके अंदर जब लाइट जाती है अंदर से हम लोग ने लैम्प ब्लैक किया रहेगा, ऊपर से हम लोग पॉलिश करके रखते हैं, ठीक है, अंदर एक बार लाइट गई तो वो लाइट अंदर ही अंदर रह जाती है और अपनी ये ब्लैक बॉडी अपने को दिखती है। ऐसा कुछ डायग्राम है, आप लोग इसको आराम से पढ़ सकते हो, क्यों होता है कैसे होता है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। फिर उसके बाद में explain the kinetic energy of molecules, molecules की काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है, क्या होता है, ठीक है। Obtain the expression for pressure exerted by ideal gas. पिछली साल मैंने बच्चों को बोला था ये करके जाओ, आधे लोग करके गए थे, आधे लोग नहीं करके गए थे। और ये पता कितने मार्क्स का आया था? चार मार्क्स का। भाई साहब सेक्शन डी में एक क्वेश्चन हो गया था, तीन क्वेश्चन पूछते हैं, एक क्वेश्चन मैंने बता दिया था लेकिन बच्चे आधे करके गए थे, आधे नहीं करके गए थे। और डेरिवेशन इतना ईजी है, चार स्टेप का डेरिवेशन है, लेकिन थ्योरी ज्यादा है, थ्योरी ज्यादा लेकिन चार स्टेप का डेरिवेशन है, बात खत्म। ये करके ही जाना, मैंने देखो इसको स्टार मार्क करके दिया, स्टार मार्क। और अगर हिम्मत बच गई, और हिम्मत बच गई तो डीओएफ पढ़ लेना, डिग्री ऑफ फ्रीडम का डेफिनेशन, मोनो में कितना डीओएफ होता है, पॉली में कितना होता है, डाई में कितना होता है, पढ़ लेना, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट चैप्टर आ गया अपना थर्मोडायनामिक्स आईएमपी। अब इस चैप्टर में मैं क्या बताऊंगा मालूम है, खाली ज्यादा मत पढ़ना, बच्चे इसको देख के वैसे परेशान हो जाते हैं। भैया ये देखो, आपको टोटल सात प्रोसेस दिए हैं, कितने दिए? सात प्रोसेस। आपको पहला है रिवर्सिबल इरिवर्सिबल, डिफरेंस बिटवीन पढ़ लो। उसके बाद में आइसोबेरिक, आइसोक्रोरिक, आइसोथर्मल, एडियाबैटिक, फिर साइक्लिक और फ्री एक्सपेंशन। ये सात सात आठ हो गए, कितने हो गए भैया? सात, ठीक है, सात हो गए। तो ये सातों के सातों प्रोसेस आपको पढ़ के जाने हैं। कभी इनके बीच में डिस्टिंग्विश पूछ लेंगे, अगर नसीब अच्छी होगी तो एक खाली प्रोसेस पूछ लेंगे और उसका वर्क डन भी आपको निकालने बोलेंगे। बहुत ही ईजी है, बहुत ही प्यार से आप इसको निकाल सकते हो। तो देखो क्वेश्चन कैसे कैसे पूछते हैं। पहले फर्स्ट लॉ पूछ लेंगे, इसमें एक और क्वेश्चन ऐड कर लो, जीरोथ लॉ भी पूछ लेते हैं, मैंने शायद से ऐड किया आगे। फर्स्ट लॉ का स्टेटमेंट कैसा, उसका फॉर्मूला आता है। फिर बाद में वही वर्क डन निकालना है आइसोथर्मल का, एडियाबैटिक का, बहुत ही प्यार से आप लोग निकाल सकते हो। उसके बाद में जीरोथ लॉ एक्सप्लेन करने बोला है कि क्या होता है, और इंटरनल एनर्जी का शॉर्ट नोट लिखने बोला है। तीन मार्क्स का क्वेश्चन पिछली बार आया था, तीन मार्क्स का। भाई साहब करना ही करना पड़ेगा आपको ये तो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। इसमें अगर हिम्मत बची तो एक और क्वेश्चन ऐड कर लो यहाँ पर, एक और क्वेश्चन सर, अरे चल भाई चल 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 चल, तो एक और क्वेश्चन ऐड कर लो। कार्नोट साइकिल आपको करना पड़ेगा, कार्नोट साइकिल, ठीक है, कार्नोट साइकिल कर लेना बच्चों। उसमें आपको हीट इंजन पूछ लेंगे।
या फिर आपको कुछ और पूछ लेंगे, हीट रेफ्रिजरेटर पूछ लेंगे, हीट, फिर मतलब एक ना एक क्वेश्चन आपको फेंक के मारेंगे वो लोग कार्नोट साइकिल के ऊपर। तो प्लीज़ उसको देख लेना प्यार से, आप लोग आराम से कर लोगे, ईजी है, ईजी है, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। कार्नोट साइकिल के ऊपर आप कर लो। नेक्स्ट आ गया आपका चैप्टर ऑसिलेशन। सर ऑसिलेशन में क्या क्या है? सबसे प्यारा double star mark, differential equation पूछेंगे एसएचएम का, डेफिनेशन पूछेंगे एसएचएम का, डिफाइन एसएचएम, एसएचएम क्या होता है, लीनियर एसएचएम क्या होता है, एंगुलर एसएचएम क्या होता है, ये सब पढ़ाने टाइम पढ़ाते हैं हम लोग, लेकिन भाई डिफाइन सबसे पहले पढ़ना पड़ेगा आपको। तो उसके बाद में इसी को डिफरेंशियल इक्वेशन को यूज करते हुए आपको एक्सेलरेशन निकालना है, आपको वेलोसिटी निकालनी है और आपको डिस्प्लेसमेंट निकालना है। तो डिफरेंशियल इक्वेशन आना चाहिए, फिर उसकी मदद से आप लोग प्यार से एक्सेलरेशन, वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हो। फिर बाद में ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें भी स्टार मार्क डाल लो। एनर्जी, एनर्जी एसएचएम, जब एसएचएम परफॉर्म होता है तो उसके पास कितनी एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है, पोटेंशियल एनर्जी कितनी होती है, दोनों को ऐड कर दोगे तो टोटल एनर्जी कितनी होती है। उसका एक ऐसा ग्राफ आता है, ऐसा प्यारा सा ग्राफ आता है, वो ग्राफ आपको करना ही करना है, बहुत ही प्यारा सा है, बहुत ही अच्छा है। नेक्स्ट और कौन सा क्वेश्चन है सर? देखो सिंपल पेंडुलम बोला था मैंने, कॉनिकल पेंडुलम फर्स्ट चैप्टर में, पांचवें चैप्टर में सिंपल पेंडुलम आ गया। तो उसके बाद में डिफाइन एंगुलर एसएचएम और differential equation of angular SHM. जैसे हम लोग ने एंगुलर की कहानी है, एक वो था L S H M, linear simple harmonic motion, ये एंगुलर एसएचएम है, दोनों में डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस है, ध्यान से। वो सीधी सीधी वाली भाषा बात करता है और ये घूमने वाली भाषा बात करता है, तो ध्यान से यार आपको करना ही है। बस इसमें से हो गया अपनी कहानी। फिर आ गया आपका चैप्टर नंबर 6, सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स। इसमें आपको सबसे पहली बात डिस्टिंग्विश बिटवीन, ये नहीं, नहीं करोगे ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये तो करोगे ना। Properties of stationary, properties of progressive, इनसे आप ये क्वेश्चन बना लोगे। <laughs> क्या बात कर रहे हो सर, सच्ची में बन जाएगा? देख लो ना भाई, आप इसकी प्रॉपर्टी पढ़ लो, इसकी प्रॉपर्टी पढ़ लो, यही प्रॉपर्टी तो आपको यहाँ पर लिखनी है डिस्टिंग्विश बिटवीन में, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन पढ़ लो, ये क्वेश्चन अपने आप बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं sir. Expression for equation of stationary wave, stationary wave जब रुकी होती है तो उसका इक्वेशन क्या होता है वो आपको बनाने आना चाहिए। फिर भैया हमारे पास आ गया एम्पलीट्यूड क्या होता है, वेव प्रोड्यूस करता है सुपरपोजिशन में, तो एम्पलीट्यूड का फॉर्मूला वही है A one square plus A two square plus two A one A two cos theta, ठीक है, वो आपका फॉर्मूला है। इस पे डाल दो स्टार मार्क, डाल दो star mark, very very very. एक normal formula one upon two L under root something upon something, क्या था फॉर्मूला मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। ये फॉर्मूला था भैया स्ट्रिंग लॉ का, बहुत ही important, very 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 important, करके ही जाना है। वो एक फॉर्मूला से आप लोग तीनों चारों लॉ बना लोगे, जितने भी लॉ दिए हैं, बड़े प्यार से बन जाएगा लॉ, ध्यान से। Explain modes of vibration in open pipe and close pipe. भैया ओपन पाइप में ऐसी वेव बनती है, क्या आएगा derivation, close one side close होता है, फिर आपकी वेव बनती है, फिर क्या होगा, मैंने गलत डायग्राम बना दिया, वैसे ऐसे बनेगा, ठीक है।
भाई क्या मैंने डायग्राम बनाया है, ठीक है, ऐसे कुछ डायग्राम बनेगा, देख लेना आप लोग। तो ये अपना डायग्राम हो गया। आगे चलते हैं, ओपन पाइप क्लोज पाइप में आपको मोड्स ऑफ वाइब्रेशन पूछ लेंगे। इसमें एक और क्वेश्चन ऐड कर लो, define harmonics and overtone, harmonics and overtone पक्का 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 पूछा जाएगा। अभी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर, मतलब इंपॉर्टेंट नहीं है, जो मोस्टली बच्चे छोड़ के चले जाते हैं वो है वेव ऑप्टिक्स। मोस्ट बच्चे छोड़ के चले जाते हैं भाई। इसमें से सिर्फ इतने क्वेश्चंस कर लो। सबसे पहले स्टेटमेंट, हाइगन्स प्रिंसिपल का स्टेटमेंट। सेकंड, जब वो हाइगन प्रिंसिपल पे रिफ्लेक्शन कैसे होता है, एक लेयर है, ऐसी लेयर आती है फिर ऐसे टकरा के जाती है रिटर्न, तो अपने को प्रूफ करना होता है I is equals to R, ये प्रूफ करना पड़ता है। पिछली बार सिर्फ डायग्राम पूछा था। फिर बाद में हमको पूछा गया है कि भैया वेव फ्रंट कैसे बनते हैं, प्लेन के और स्पेरिकल वेव फ्रंट कैसे बनते हैं, कंस्ट्रक्शन बताना है। प्लेन वाला भैया लाइट जब बहुत दूर से आती है तो ऐसे आते आते वो वेव प्लेन वेव फ्रंट ऐसे बन जाती है। स्पेरिकल एक बीच में सोर्स होता है, उसमें से ऐसे लाइट निकलती है हर जगह से, ऐसे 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 ऐसे, तो अपना क्या बन जाता है, स्पेरिकल वेव फ्रंट बन जाता है, ठीक है। तो ये आपको बताना है, कंस्ट्रक्ट करके दिखाना है। तो इसके बाद में sir fringe width, very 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 important, आपको निकालना है फ्रिंज विड्थ कि भैया इंटरफेरेंस पैटर्न, याद रखना। इसमें एक और क्वेश्चन ऐड कर लो, डिफरेंस बिटवीन, अच्छा डाला है मैंने, सॉरी, इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन। तो इंटरफेरेंस में आप लोग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट करते हो, डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट करते करते आपको फ्रिंज विड्थ निकालना पड़ता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि dark bright dark bright dark bright, तो डार्क और ब्राइट के बीच में क्या कितना फ्रिंज विड्थ होना चाहिए, ब्राइट ब्राइट डार्क डार्क के बीच में। Condition for well defined stationary interference pattern, तो भैया ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, छह पॉइंट है, ठीक है। वो मेन ब्लैक लाइन में जो लिखे हुए हैं ना वो आपको करने हैं, ब्लैक लाइन वाले, उसके नीचे उसका एक्सप्लेनेशन दिया है कि ऐसा ही क्यों होता है। दो कोहेरेंट सोर्सेज चाहिए, दोनों का फेस सेम चाहिए, और क्या क्या चाहिए, मोनोक्रोमेटिक लाइट चाहिए, सेम एम्पलीट्यूड चाहिए, सेम पोलराइज होना चाहिए लाइट, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और फिर लास्ट में स्टेट ब्रेवेस्टर लॉ, बहुत इंपॉर्टेंट है, दो मार्क्स का लॉ है, दो मार्क्स, दो मार्क्स का लॉ है। समझ में आ रही है बातें पक्का। तो पहले सात चैप्टर हो गए, फिजिक्स पार्ट वन हो गया पक्का। अभी पार्ट टू पे चले, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, जिसको जिससे आपको डर लगता है, मैं बताऊंगा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में से क्या करना है, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं फटाफट। चलिए तो आठ, आठवां चैप्टर करते हैं जो कि हमारा कौन सा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है। बहुत बच्चे डरते हैं, क्यों डरते हैं सर? सर चैप्टर बहुत वास्ट है, बहुत सारे डेरिवेशन है सर, कितना करने का, एक तो इसका वेटेज लो है। तो ध्यान से सुनो, अगर इस चैप्टर से डर लगता है, ध्यान से सुनना, अगर इस चैप्टर से डर लगता है तो सिर्फ एक पार्ट कर लेना, कैपेसिटर वाला। कौन सा वाला सर? कैपेसिटर वाला पार्ट कर लेना। कैपेसिटर क्या होता है, कैपेसिटर को सीरीज में कनेक्ट किया तो क्या होगा, पैरेलल में कनेक्ट किया तो क्या होगा। जब कैपेसिटर के बीच में कुछ डाला जिसको डायलेक्ट्रिक मीडियम बोलते हैं, with dielectric without dielectric capacitor कैसे बिहेव करता है, उसका फॉर्मूला क्या आता है। बस ये तीन चार चीजें कर लो कैपेसिटर की, बस बात खत्म। आपके दो भी दो तीन मार्क्स आपको आराम से मिल जाएंगे। अभी देखो और कौन कौन से अगर आपको करना है तो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी निकालनी है किसकी, हॉलो स्फीयर की, प्लेन शीट की, ठीक है। ये दो में से कोई ना कोई एक डेरिवेशन पूछते हैं हर बार। उसके बाद में आपको निकालना है एक पॉइंट चार्ज के जैसे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, एक पॉइंट चार्ज है उसके वजह से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कितना आता है, K Q by R square, ये फॉर्मूला आपको डिराइव करना है, ठीक है। तो आप लोग ये प्यार से कर सकते हो। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है, पोटेंशियल एनर्जी नहीं है कि एक पॉइंट चार्ज है उसके वजह से कितनी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बनने वाला है। उसके बाद में आप लोग देखोगे आपको निकालना है पोटेंशियल एनर्जी टू पॉइंट चार्जेस के लिए। अभी यहाँ पर आपको निकालना है U, U is equals to K Q one Q two by R, R square नहीं आएगा आर आएगा, यू निकालना है पोटेंशियल एनर्जी। फिर निकालना है principle of capacitor, capacitor explain करना है आपको। फिर सीरीज और पैरेलल में क्या होता है। एक और क्वेश्चन मैंने आपको बोला था कि capacitor with dielectric, capacitor without dielectric. अब इस सुन लो, कुछ क्वेश्चंस आपको दिखे नहीं होंगे मेरे फेस की वजह से, तो वो सब ये पूरी पीपीटी, ये पूरी पीपीटी आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। सर कौन सा टेलीग्राम ग्रुप है आपका? तो टेलीग्राम ग्रुप का नाम है आपका gyanlab एपी, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। कौन सा वाला ग्रुप ज्वाइन करोगे? मेन वाला, डिस्कशन वाला ग्रुप ज्वाइन नहीं करना है, वहां पर सिर्फ डिस्कशन चलता है, तो डिस्कशन वाले में आपको कुछ नहीं मिलेगा। आपको दो ग्रुप की लिंक मिली है, एक डिस्कशन वाला और एक मेन ग्रुप है, तो मेन ग्रुप आपको ज्वाइन करना है, वहां पर आपको सारी पीपीटीज मिल जाएगी। Okay yes sir. Next current electricity पूरा करना है भाई, पूरा करना है, कुछ ऑप्शन नहीं है, देख लो भाई पूरा करना है, कोई ऑप्शन नहीं है, फटाफट फटाफट पूरा करना है। चलो next, magnetic field due to electric current. Sir बहुत इसमें भी डेरिवेशन है और ऐसा डेरिवेशन है कि समझ में भी नहीं आते, तो देख लो इतने कर लो। क्या है वर्क, गैल्वेनोमीटर कैसे काम करता है, कंस्ट्रक्शन क्या है उसका, वो कर दो। फिर बाद में टॉर्क निकालना है कि एक अपने पास कॉइल है, उसको अपन ने मैग्नेट के अंदर रखा है और घूमेगी तो टॉर्क कितना बनेगा, तो मैंने ये बताया निब्बा बनेगा, निब्बा ये आपको बन जाता है, ठीक है। साइन थीटा भी आ जाता है यहाँ पर, तो आप लोग ये प्यार से कर सकते हो, एकदम ईजी है डेरिवेशन, आप लोग आराम से कर सकते हो। फिर बाद में स्टेटमेंट, बायोट सावर्ट्स लॉ का स्टेटमेंट, सिर्फ स्टेटमेंट पूछते हैं दो मार्क्स के लिए, कभी कभी एक मार्क्स के लिए भी पूछा है, लेकिन ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं नेक्स्ट। फिर आगे आपके पास बायोट सावर्ट्स लॉ का आपको एक्सप्लेन करना है कि एक बड़ा इन्फाइनाइट लॉन्ग वायर होगा, कोई पॉइंट पी होगा, उस पी पॉइंट पे इस वायर की वजह से इन्फाइनाइट वायर है, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी बनेगी, तो बायोट सावर्ट्स लॉ यूज करके आपको ये प्रूव करना है। डेरिवेशन थोड़ा सा हार्ड है, इजी भी बोल सकते हो, हार्ड भी बोल सकते हो, थोड़ा सा आपको कंस्ट्रक्शन आना चाहिए, सॉरी। फिर आगे एम्पियर्स लॉ एक्सप्लेन करो, स्टेटमेंट, स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है, एक्सप्लेन करो मत करो, स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है, स्टेट एम्पियर्स लॉ। और उसी एम्पियर्स लॉ को यूज करते हुए सोलेनॉइड का formula, solenoid, solenoid B is equals to mu N I, ये वाला फॉर्मूला आपको डिराइव करना है, तो बहुत ही प्यार से आप लोग कर सकते हो, ठीक है। चलो फटाफट आगे चलते हैं नेक्स्ट। ये हो गया चैप्टर खत्म, इतना ही, छह ही क्वेश्चन भाई, टेंशन नहीं लेने का। मैग्नेटिक मटेरियल, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। Magnetic material, obtain the expression for magnetic moment. M orbital का फॉर्मूला है E V R upon two, ये फॉर्मूला डिराइव करना है। और इसी को थोड़ा एक्सटेंड करोगे तो आपको गायरोमैग्नेटिक रेशियो मिल जाएगा और बोर्स मैग्नेटॉन मिल जाएगा। मतलब एक ही डेरिवेशन में आपको ये भी मिल जाएगा और ये क्वेश्चन का आंसर भी मिल जाएगा। नेक्स्ट कुछ डेफिनेशन है जो आपको पढ़ के जाने हैं। मैग्नेटिक इंटेंसिटी क्या होती है, ससेप्टिबिलिटी क्या होती है, परमिएबिलिटी क्या होती है, मैग्नेटाइजेशन और मैग्नेटिक इंटेंसिटी, ये एम है और ये एच है, ध्यान से आपको ये पढ़ के जाना है। आगे चलते हैं नेक्स्ट एक और क्वेश्चन मैंने ऐड किया है, नहीं किया, सुन लो एक और क्वेश्चन क्या है सर, एक और क्वेश्चन बता दो, तो एक और क्वेश्चन ऐड कर लो। Distinguish between, distinguish between paramagnetic, diamagnetic and ferromagnetic material. Distinguish between para di ferro, पक्का आएगा क्वेश्चन, पैरा पैरा डाई फेरो। आगे देखो नेक्स्ट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ईएमआई जिसको मैं बोलता हूँ, इसमें भैया सबसे इंपॉर्टेंट है, इजी चैप्टर है, आराम से प्यार से आपका हो जाएगा। तीन से चार फॉर्मूला है पूरे चैप्टर में, तीन से चार फॉर्मूला, और ज़्यादा फॉर्मूला है ही नहीं। स्टेटमेंट, फैराडेज के दो लॉ थे, Faraday's first law, Faraday's second law. फिर बाद में लेंस लॉ भी आप पढ़ सकते हो, ऑप्शन में डालना डाल सकते हो, हिम्मत होगी तो पढ़ लो कि लेंस लॉ क्या होता है। तो ये इसको थर्ड लॉ भी बोलते हैं कभी कभी, तो ये आपको पढ़ना है। फिर बाद में आपका आ गया EMF induce in a conductor moving linearly in magnetic field. तो आपका एक कंडक्टर है जो मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रहा है, उसके जैसे इसके अंदर क्या प्रोड्यूस हो रहा है, ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा है। कितना ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा है वो आपको बताना है। What are eddy currents, eddy current क्या होता है और कहाँ कहाँ यूज होता है, ये भी आपको बताना पड़ेगा। चलो ठीक है, तो उसके बाद में definition self inductance, mutual inductance का, उनकी यूनिट और उनका डायमेंशन भी आपको बताना पड़ेगा। तो हेनरी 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 बोला जाता है, फाइव हेनरी, टेन हेनरी, तो ये दोनों का हेनरी है, दोनों का यूनिट सेम है, दोनों का डायमेंशन सेम है, ठीक है। लेकिन भैया कहानी दोनों की अलग अलग है। ये सेल्फ है, खुद से करता है, म्यूचुअल दो कॉइल आ जाती है। फिर बाद में ट्रांसफार्मर के ऊपर एक ना एक क्वेश्चन पूछेंगे कि ट्रांसफार्मर क्या होता है, उसका ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन क्या है, ठीक है। What is step up and step down transformer, ये तीन मार्क्स का क्वेश्चन है भैया, तीन मार्क्स का क्वेश्चन है, और ये भी तीन मार्क्स का क्वेश्चन है। ओह my God, या तो ये पूछेंगे या तो ये पूछेंगे, लेकिन करना अपने को दोनों है क्योंकि दोनों इजी है। तो भैया एक इंडक्टर में, एक इंडक्टर में कितनी एनर्जी स्टोर होती है मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में, कितनी एनर्जी स्टोर होती है मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में। आगे next AC circuit, easy question. सबसे पहले आरएमएस वोल्टेज क्या होता है और आरएमएस करंट क्या होता है। वैसे आप लोग मीन वोल्टेज मीन करंट पढ़ सकते हो, लेकिन आरएमएस वाला बहुत बार पूछा गया है, तो आप लोग को ये करना ही करना है डेफिनेशन। उसके बाद में आपको बताना है कि ईएमएफ करंट लैग करता है, वोल्टेज लैग करता है, क्यों करता है, दिखाना पड़ेगा कैसे करता है। In case of inductor current lag EMF by 90 degree, Current lag E N E M F in case of inductor, current lag मतलब करंट पीछे चलता है किससे, ईएमएफ से। तो ये है आपका शॉर्ट फॉर्म इल, ठीक है, इली इली जो भी आप लोग पढ़ो इसको, E L I E L I L I, ठीक है। ये आपको आपके एंट्रेंस बुक में ये शॉर्ट फॉर्म मिल, मिल जाएगा, जिसको न्यूमोनिक्स बोलते हो आप लोग, ठीक है। ये न्यूमोनिक्स आपको बहुत सारे बुक्स में मिल जाएगी। तो कोई अगर बोले कि ये मैंने बनाया है, मैंने बनाया है, तो उसको एक फटांग करके ला, लाफा देना, ठीक है। ये आपको कोई भी एंट्रेंस बुक में या फिर कोई भी अच्छी रेफरेंस बुक पढ़ोगे तो उसमें आपको न्यूमोनिक्स दिया हुआ है। फिर बाद में sir in case of capacitor current leads EMF by 90 degree, तो ये आपका आइस, इसको मैं आइस बोलता हूँ। In case of capacitor current leads EMF by 90 degree, ठीक है, ऐसा ही लीड करता है। तो कौन किससे लीड करता है, कौन किसको लैग करता है, ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आपको आराम से करना है, कंफ्यूज इसमें बहुत करते हैं। तो उसके बाद में इंपिडेंस निकालना है, जेड का फॉर्मूला एलसीआर सर्किट यूज करके, मतलब उसमें एल भी आ जाएगा, सी भी आ जाएगा, आर भी आ जाएगा। इस सर्किट को आपको यूज करके हुए आपको बताना है जेड, क्या बताना है आपको, जेड निकालना है, ठीक है, जो कि बेसिक नॉर्मली है, लेकिन ये जेड जैसे अपना डीसी सर्किट होता है ना, डीसी सर्किट में रेजिस्टेंस का काम क्या है, करंट को रोकना, वैसे ही in case of LCR circuit जो करंट को रोकते हैं ना, ये तीनों मिलके जो करंट को रोक रहे हैं उसको आप इंपिडेंस बोलते हो। तो फॉर्मूला वही रहता है, V is equals to I R, तो R is equals to V by I, ऐसे Z is equals to V by I आ जाता है। इस V की जगह पे E भी आप लिख सकते हो, ठीक है। फिर LC ऑक्सीलेशन सर्किट, इस ये तो भैया पूरा थ्योरेटिकल है, थ्योरेटिकल चार डायग्राम बनाओ, चार डायग्राम को एक्सप्लेन करो, कहानी खत्म। तो उसके बाद में resonance circuit, this is very important, this two questions are very important, very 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 important. Resonance circuit, series resonance circuit and parallel resonance circuit, formula एक ही है, F R is equals to one upon two pi under root L C, यही फॉर्मूला है दोनों में, ठीक है। कंडीशन क्या है रेजोनेंस का, एल सी बराबर एल एक्स, एक्स एल बराबर एक्स सी, सॉरी एक्स एल बराबर X C, this is the condition for resonance. और इसका कैरेक्टरिस्टिक्स पूछते हैं, पांच पांच पॉइंट दिया है, कोई भी एक कैरेक्टरिस्टिक्स पूछ सकते हैं, या तो सीरीज की पूछ लेंगे या तो पैरेलल की पूछ लेंगे, इजी। नेक्स्ट चैप्टर आ गया आपका डुअल नेचर। डुअल नेचर पूरा थ्योरेटिकल है, आपको पढ़ना ही है। सबसे पहले फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का डायग्राम पूछ लेते हैं, एक्सपेरिमेंटल सेटअप का डायग्राम, फिर उसके बाद में उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स पूछ लेंगे, उसके बाद में आइंस्टाइन का पोस्टुलेट है ना, नौ पॉइंट, वो आपको पूछ लेंगे, कोई भी आप बता दो। उसके बाद में आपको शॉर्ट नोट्स पूछ लेंगे डी ब्रोगली हाइपोथेसिस का। बस यही चार क्वेश्चन आपको करने हैं, प्यार से याद कर लो, फटाफट आपका हो जाएगा। Next, structure of atom and nucleus. Sir आप भाग क्यों रहे हो भैया, टाइम कम है, फटाफट दो की स्पीड में देखो आप लोग। पीपीटी आपको कहाँ मिलेगी, टेलीग्राम ग्रुप पे। तो भैया इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है सर, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट बोर्ड्स के तीन पोस्टुलेट है, तीन postulate, very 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 important, very very, ये भी सेम हो जाएगा, दोनों क्वेश्चन एक ही है, दोनों का आंसर एक ही है, वेरी तीन इंपॉर्टेंट है भैया। उसके बाद में आपको एक डायग्राम है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम का डायग्राम, जिसमें आप लोग सीरीज दिखाते हो कि भैया यहाँ पर आपकी ऐसे सीरीज आ जाती है, एन की वैल्यू जीरो, एन की वैल्यू वन, एन की value two, Lyman series, Balmer series, Paschen series, Brackett series, Pfund series, etcetera etcetera. तो वो डायग्राम इंपॉर्टेंट है, डायग्राम इंपॉर्टेंट है, ऐसा ऐसा बहुत आप लोग ऊपर से लेके आते हो। तो आप लोग ये पढ़ लोगे। उसके बाद में आप लोग क्या पढ़ोगे, अगर आप लोग ने ये पोस्टुलेट्स पढ़ लिए तो पोस्टुलेट की मदद से आप लोग को रेडियस और वेलोसिटी का इक्वेशन निकालने आना चाहिए, बहुत ही ईजी है, आप लोग बहुत प्यार से कर सकते हो। फिर बाद में एनर्जी कितनी होती है इलेक्ट्रॉन के पास, तो ये तीन डेरिवेशन है, इसमें से कोई भी एक आया है। तो अगर आप लोग कुछ भी नहीं करना चाहते हो तो आप लोग पोस्टुलेट कर लो, कम से कम पोस्टुलेट कर लो, फॉर्मूला डिराइव कर लो रेडियो एक्टिव डीके का, क्या होता है रेडियो एक्टिव डीके, कैसे डिक्रीज होता है, इतना कर लो। हिम्मत बची तो ये डेरिवेशन कर लेना, ये डेरिवेशन कर लेना, इजी है, कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से कर लेना। मेरा पिछले साल का वन शॉट है, वो भी आप लोग कर लोगे तो भी आपको आराम से आ जाएगा। नेक्स्ट लास्ट सेमीकंडक्टर डिवाइसेस, तो सर क्या क्या है सबसे important, what is rectifier, explain half wave and full wave rectifier with appropriate diagram. इसका सर्किट डायग्राम और इसका वेव फॉर्म दोनों आपको निकालना है। एक मार्क्स, एक मार्क्स तो आपको वहीं पे मिल गया, सर्किट डायग्राम में आधा एक मार्क्स मिल गया, वेव फॉर्म में आधा एक मार्क्स मिल गया आपको। तीन मार्क्स का क्वेश्चन पूछेंगे, एक मार्क्स की थ्योरी खत्म, ठीक है। वैसे आधा आधा मार्क्स मिलेगा डायग्राम में, लेकिन जो भी है डायग्राम मिल गया तो आप लोग धड़ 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 पॉइंट बना लोगे कि एक डायोड यूज होता है, दो डायोड यूज होता है, जब साइकिल हाफ साइकिल चलती है तो ये होता है, नेगेटिव हाफ साइकिल चलती है तो ये होता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। फिर बाद में पूछेंगे फोटो डायोड के बारे में, use, working and use of photo diode. फिर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ पर देखो छह गेट लगाए मैंने, छह gate, and or NAND nor not XOR. ये एक्सॉर पिछली बार पूछा था एग्जाम में, कौन सा सर, एक्सॉर एक्सॉर एक्सॉर, और उसके ट्रुथ टेबल बनाना है और उसका Boolean expression. Boolean expression Y output है, ए और बी इनपुट है, तो एंड में क्या होगा, और में क्या होगा, फिर नॉट में क्या होगा, फिर बाद में एंड में क्या होगा, नॉर में क्या होगा, आपको उसका एक्सप्रेशन बनाना है। इसको हम लोग बुलियन एक्सप्रेशन बोलते हैं। ये हो गया खत्म। तो यहाँ पर आपकी कहानी हो जाती है खत्म। आप लोग हमारी नीट की चैनल भी फॉलो कर सकते हो और टेलीग्राम ग्रुप तो मैंने आपको बोल दिया ज्वाइन करना है, gyanlab एपी नाम है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। बस इसी के साथ हम आपसे लेते हैं विदा, मिलते हैं next time. I hope so इससे आपकी कुछ ना कुछ हेल्प हो जाएगी, थोड़ा बहुत मार्क्स तो आप लोग स्कोर कर लोगे। यहाँ तो हो गई हमारी थ्योरी की बातें, ये तो हो गई हमारी थ्योरी की बातें। सर उतना ही इंपॉर्टेंट तो न्यूमेरिकल भी है ना, या तो आप थ्योरी करके पास हो जाओगे या तो सिर्फ न्यूमेरिकल करके पास हो जाओगे, पता है आपको।
सिर्फ थ्योरी करोगे तो भी पास हो जाओगे, सिर्फ न्यूमेरिकल करोगे तो भी पास हो जाओगे। यस, सही सुना आपने। तो भैया ये तो मैंने थ्योरी के क्वेश्चन बता दिए, अब मैं आपके लिए न्यूमेरिकल भी लेके आने वाला हूँ चैप्टर वाइज, एकदम इजी इजी, खाली उतने न्यूमेरिकल कर लेना, पक्का आपको 70 में से 50 लाने से कोई नहीं रोक सकता, 50 प्लस आराम से लेके आ जाओगे। ये इंपॉर्टेंट थ्योरेटिकल और डेरिवेशन बता दिए मैंने, अब न्यूमेरिकल की बारी, वो मैं संभाल लूंगा, मेरे ऊपर छोड़ दो। खाली आप ट्रस्ट दिखाओ, खाली आप वीडियो को देखो, कमेंट करो प्यारे प्यारे, हाँ सर नेक्स्ट वीडियो फटाफट लाओ, हम पूरी एनर्जी के साथ आपके लिए बने हुए हैं। वन शॉट लेक्चर्स भी बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं, आपको तो पता ही है, टाइम टेबल आपको मिल गया है। तो स्टार्ट करते हैं फुल एनर्जी के साथ। 2 महीना बचा है, जनवरी फरवरी, बस यार 2 महीना अभी तक नहीं पढ़े। हम इंडियन स्टूडेंट है, हम एंड में पढ़ते हैं, ये प्रूफ है, एंड में पढ़ते हैं, दम लगा के पढ़ेंगे, पूरा अपना 200% छोक देंगे, तो मार्क्स तो आना ही आना है। मेरे हर बच्चे को 80 प्लस आना ही चाहिए, 80 प्लस आना ही आना ही आना ही चाहिए, ठीक है। तो इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ, bye bye everyone, take care, पढ़ाई करते रहो, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।